हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv coaching classes पर स्वागत है। Class-12 Math NCERT में चैप्टर फोर चल रहा है सारणिक Determinants और एक्सरसाइज 4.1 पार्ट थ्री ये वीडियो है। और इसके पहले जो भी वीडियो है वो क्रम से आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आपको पढ़ना है तो वहां से पढ़ सकते हैं। तो चलिए आज कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं, तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। और ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। तो देखिए पहला क्वेश्चन है सारणिक में, और इस पे लाख के फॉर्मेट में सारे अवयव दिए हैं, तो हमको मान निकालना है। तो हल करेंगे, पहले करेंगे क्या कि इनको हम हल कर लेंगे। जैसे लॉग थ्री पांच सौ बारह है, लॉग फोर थ्री दिया है, लॉग थ्री एट और लॉग फोर नाइन। ये आपके पास है, बेस में यहाँ पे थ्री है, फोर है, थ्री और फोर है। तो इसको पहले हम क्या करेंगे, अरेंज करेंगे और इसके बाद इसको पूरा कैलकुलेशन करेंगे। तो हल करते हैं। इसमें कई फार्मूले लगने वाले हैं, ला, लाग से संबंधित कई फार्मूले। जैसे आपके पास है लाग थ्री है बेस में और पांच सौ बारह, ठीक है। इसको यदि मैं तोड़ना चाहूं तो दो का पावर कितना होगा, दो का पावर नाइन, मतलब दो का घात नौ। दो को नौ बार गुणा करेंगे तो पांच सौ बारह आएगा। दो को जब नौ बार गुणा करेंगे तो पांच सौ बारह आएगा। अब आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा कि लाग यम के पावर एन, तो एन सामने आ जाता है, मतलब यहां पर देखा जाए तो नौ सामने आ जाएगा, लाग टू होगा, बेस में कितना होगा थ्री। अब यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगा, तो यहाँ पर एक फार्मूला है लाग एम के पावर एन, तो एन क्या होता है सामने आ जाता है लाग एम, ये फार्मूला लगा, ठीक है। अब देखते हैं इसको, इस पे भी एक फार्मूला लगेगा, तो आपके पास कितना लाग फोर थ्री, यहां पर इसको हम ऐसा अरेंज करेंगे, देखिएगा बेस पे ही टू के पावर टू कर सकते हैं फोर के, है ना, क्योंकि दो दूना चार होता है। अब जो ये दो है वो जाकर सामने आएगा लेकिन डिवाइड पे हो जाएगा। इसका एक फार्मूला होता है, उस फार्मूले को आपको याद करना है। कौन सा फार्मूला, तो चूंकि लॉग यदि यहाँ पे आपके पास है, मान लेते हैं कोई भी वैल्यू है, जैसे m है, m के पावर x है, और यहाँ पर आपके पास जो भी है मान लीजिए n है, ठीक है ना, ये पावर है, तो ये जो x है वो सामने आता है और एक बटे x के रूप में हो जाता है, लाग n और बेस में आपका m है। ये दूसरा फार्मूला हो गया। देखते चलिए जो भी फार्मूले लग रहे हैं ये सभी काम की चीजें हैं, आपको आगे चलकर भी काम में आएंगे। अब यहां पर हम इसको तोड़ना चाहते हैं, लाग थ्री और जो आपका एट है और इसको दोनों को तोड़ेंगे, ठीक है। तो चलिए तोड़ लेते हैं। पहले लॉग बेस में थ्री है, एट है। इसको अपन क्या करें तो एट को हम कितना बदल सकते हैं, दो के पावर तीन में। तो यहाँ पर तीन कर दें, दो के पावर तीन। अब ये तीन सामने आ जाएगा, आपने भी एक फार्मूला देखा, तो थ्री लॉग टू हो जाएगा, बेस में थ्री हो जाएगा। तो ये फार्मूला लगा था, इसलिए मैं यहाँ पे ये फार्मूला नहीं लगा रहा हूं। क्लियर। चलिए अगला जो आपका देख सकते हैं वो लॉग फोर है बेस में और नाइन है। इसको मैं आप सरल कर रहा हूं ताकि हल करने में कोई दिक्कत ना हो। कितना बेस में, फोर और नाइन। तो यहां पर यदि किया जाए इसको तो देखिएगा यहां पर दो के घात दो कर सकते हैं क्योंकि दो दूना चार होता है और तीन है, है ना, तो तीन के घात दो कर सकते हैं। अब इसका जो फार्मूला है तो ये जो दो है, ये दो वो सामने आएगा और जो नीचे का जो घात में दो है वो बटे में आता है, आता है ना। और इसके बाद जो आपका लाग तो लाग ही रहेगा और ये दो तो दो बचा बेस में और ये थ्री है तो थ्री बचा। इतना क्लियर। यदि दो से दो काट दिया जाए तो कितना आ जाएगा, लॉग थ्री आ जाएगा, बेस में टू आ जाएगा। अब इन चारों का हमने मान निकाल लिया, फाइंड कर लिया। अब इन चारों का मान यहाँ पर रख के और क्या करेंगे, हल कर देंगे। क्लियर स्टूडेंट। तो चलिए करते हैं हल। तो डेल इक्वल मानकर चलते हैं कि इसका आंसर आएगा। तो आपके पास सारणी कितना है, लॉग थ्री पाँच सौ बारह है यहाँ पे, और फिर लॉग फोर थ्री है, बेस पे फोर है। फिर इसके बाद लॉग आपके पास बेस में कितना है, तीन है, आठ, और लॉग आपके पास नाइन है और यहाँ पे बेस पे फोर है। ये सारणिक है, ठीक है ना, सारणिक। अब इस पे वैल्यू रख दो, जितना भी वैल्यू था आप लोग रख दीजिए। तो जब वैल्यू रखेंगे स्टूडेंट तो नीचे ही कर देते हैं, तो कितना हो जाएगा, इसका मान कितना आया था आपके पास, नौ लॉग टू बेस पे थ्री आया था। इसका मान कितना आया था, तो आया था एक बटे दो लॉग थ्री बेस पे टू आया था। इसका वैल्यू कितना आया था, तो थ्री लॉग टू आया था, बेस पे थ्री आया था। और जो इसका वैल्यू है वो कितना आया था आपके पास, टू से टू कट गया था, तो लॉग आपका आया था लॉग थ्री बेस पे टू है। ये सारणिक है। अब इसको क्या करेंगे, हल करेंगे। तो सारणिक को हल करते समय मैंने बताया था सीधा इसका इससे मल्टीप्लाई माइनस करके इसका इससे मल्टीप्लाई, तो कर दीजिए नौ लॉग टू बेस पे थ्री इंटू कितना हो जाएगा, लॉग टू थ्री हो गया। इतना क्लियर हो गया। अब आगे देखें, इसका मल्टीप्लाई से करें तो माइनस हो जाएगा थ्री लॉग बेस पे थ्री है two into one by two. अभी मत सोचना दो से दो कट जाएगा, ये लाख का अलग का है और ये दूसरे का है। ये तो आप यहां से दो से दो काटने लग जाओ और बोलो ऐसा तुमने बचपन से करते आए, आज क्यों नहीं कट रहा है, है ना। ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है ना आपको, तो ऐसा मत करना भाई कि दो से दो काट दो, क्योंकि ये लाख का है, है ना, लघुगणक है और ये लाख के सामने का वैल्यू है। अब करेंगे क्या कि ये तीन का एक से मल्टीप्लाई कर लें तो आपके पास जो वैल्यू फाइंड होने वाला है देखिएगा, ये इसको हटा देंगे डायरेक्ट तो नौ हो जाएगा Log three two log two three और यहाँ पर तीन एक कम, तीन बटे दो log three two log two three. ठीक है, अब देखिएगा थोड़ा सा एक लाइन है, ये ना हो इसका मान होगा एक, तो हटाओ इसको, तीन बटे दो हो जाएगा और इसका मान होता है एक, कितना होता है एक, मतलब दोनों का एक एक मान होगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका बेस है और यहाँ पर उतना लघुगणक है, यहाँ पर जितना लघुगणक यहाँ पर बेस है, मतलब एक दूसरे के अपोजिट हूं, तब इसका वैल्यू होता है एक होता है। क्लियर। अब जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो कितना हो जाएगा, नौ दूनी अठारह, अठारह में तीन घटाओगे तो पंद्रह बटे दो, कितना आएगा पंद्रह बटे दो, यही आपका आंसर है। क्लियर, करेक्ट है। और यहाँ पर फार्मूला आप लोग याद कर लेना कि log A B into log B A equal होता है वन। जैसे यहाँ पे भी देखिए log A B into log B A होता है वन, तो इसका मान कितना है एक है, मैंने डायरेक्ट कर दिया है और इतने में आपको समझ में आ जाना चाहिए कि किस प्रकार मैंने इसको कैलकुलेट किया। देखिए मजेदार क्वेश्चन है ना, थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन है, थोड़ा सा ज्यादा टफ नहीं है बस, बट थोड़ा सा टफ है, लेकिन आशा करता हूं कि अब आपको समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं आप, सिद्ध कीजिए कि साइन बीस है और यहाँ पर कास बीस है, साइन सत्तर कास सत्तर, ये सारणिक में है और अपन को प्रूव करना है माइनस फिफ्टीन डिग्री। देखिए देखने को तो बड़ा सा टफ लगता है, बट ये दो लाइन पे आंसर आ जाएगा। साइन ए माइनस बी का फार्मूला लगेगा, sine A cos B minus cos A sine B. तो चलिए हल करते हैं, हम मान के चलते हैं डेल इक्वल है ना, तो माना मान लेते हैं, माना मान लेते हैं डेल इक्वल, डेल कितना आपके पास, और इतना हम प्रूव कर देंगे, कोई दिक्कत है नहीं। तो ये प्रूव करना कि इसका मान इतना होता है, तो डेल इक्वल कितना आपके पास, साइन ट्वेंटी डिग्री है और कॉस ट्वेंटी डिग्री है फर्स्ट रो में आपका, और सेकेंड रो में है sine sine seventy degree cos seventy degree है। ठीक है, ये आपका सारणिक है। प्रसार कैसे करते हैं, सीधा तिर्यक मल्टीप्लाई जैसा, इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो साइन बीस डिग्री कॉस सत्तर डिग्री, यहां पर बीच में माइनस लगाते हैं, इसका मल्टीप्लाई इससे करते हैं तो साइन सत्तर डिग्री और कॉस कितना डिग्री, बीस डिग्री। ठीक है ना, यहां पर इसको आप लोग न लिख लेंगे, यहाँ पे कोष्टक नहीं लगाना है, साइन सत्तर है सीधा डायरेक्ट, ठीक है ना, साइन सत्तर डिग्री और कॉस बीस डिग्री। अब देखिए sine A cos B minus cos A sine B लग रहा है, या आप इसको अपोजिट कर दें, जब इसको आप अपोजिट करेंगे तो माइनस कॉमन ले लीजिए तो बन जाएगा ये माइनस कॉमन लेने से साइन सत्तर, ये प्लस में हो जाएगा तो साइन सत्तर कॉस ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है, और ये प्लस वाला माइनस में हो जाएगा, साइन ट्वेंटी और कॉस सेवेंटी डिग्री, इतना हो गया। अब इसको आपको फार्मूला लगा देना है साइन ए माइनस बी का, तो हो जाएगा sine A minus B, A का मान है सेवेंटी डिग्री और बी का मान है बीस डिग्री। यहां पर कौन सा फार्मूला लगा तो साइन ए माइनस बी लगा, कौन सा साइन ए माइनस बी, तो यहां पर आ जाएगा माइनस साइन फिफ्टी डिग्री आ गया। आपका आंसर सही आ चुका है, लेकिन आपको फार्मूला लगा देना कि चूंकि साइन ए माइनस बी बराबर होता है कितना होता है, sine A cos B, sine A cos B minus cos A sine B. तो ये जो आपका फार्मूला लगा है ना, यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं sine A cos B minus cos A sine B, तो sine A minus B formula लग चुका है। तो यहाँ पर माइनस सेवेंटी डिग्री प्रूव करना था, तो आपका आ भी चुका, सॉरी फिफ्टी डिग्री प्रूव करना था, तो minus sine fifty degree prove हो चुका है। कुछ भी नहीं है, छोटा सा क्वेश्चन है, देखने में टफ लगता है लेकिन इजी क्वेश्चन है। आशा करता हूं कि क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सेम क्वेश्चन है, है ना, आपको यहाँ पे थोड़ा सा डिग्री चेंज है और सिद्ध करना है जीरो डिग्री, ठीक है ना। तो चलिए हल करते हैं। हल करेंगे, आपके पास कास पंद्रह है, साइन पंद्रह है, साइन पचहत्तर और कास पचहत्तर है। यहाँ पे थोड़ा सा चेंज लगेगा फार्मूला, वो भी देख लेंगे। तो अपन मान के चलते हैं, जैसे अपन ऐसा भी कर सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड लेकर चल सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड कौन सा साइड, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड प्रूव कर देंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड कितना है, कितना है कास पंद्रह, ठीक है। इसके बाद ये कास पंद्रह है, यहाँ पे है साइन पंद्रह डिग्री, यहाँ पे कितना है साइन पचहत्तर डिग्री और यहाँ पे कॉस है पचहत्तर डिग्री। ये हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया है। अब करना क्या है, इसका मल्टीप्लाई इससे करना है, इसका मल्टीप्लाई इससे करना है। तो आप ऐसा कर सकते हैं, साइन सॉरी कास पचहत्तर कास पंद्रह कर सकते हैं ना, या कास पंद्रह कास पचहत्तर, कुछ भी कर दीजिए। हम करते हैं कास पंद्रह डिग्री, फिर कास पचहत्तर डिग्री, फिर यहाँ पे बीच में माइनस लगाते हैं, इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो साइन पचहत्तर साइन पंद्रह डिग्री। अब आप देख सकते हैं ये एक फार्मूला लग रहा है, cos A cos B minus sine A sine B, cos A cos B minus sine A sine B. ये फार्मूला होता है कास ए प्लस बी का। कास ए प्लस बी, ए को यदि मान ली पंद्रह डिग्री तो बी आपका है पचहत्तर डिग्री, और दोनों यदि मिलाकर देखा जाए तो कास नाइन्टी डिग्री आ जाता है, कास नाइन्टी डिग्री, और कास नाइन्टी डिग्री का मान होता है जीरो, चूंकि कास नाइन्टी डिग्री, कास नाइन्टी डिग्री का मान कितना होता है, जीरो होता है। ये हो गया। अब एक फार्मूला लगा कौन सा, तो यहां पर मैं लिख दे रहा हूं, आपको याद कर लेना है। Cos A plus B, cos A plus B का फार्मूला होता है cos A cos B minus sine A sine B. इस फार्मूले को आपको लिख लेना है, याद कर लेना, ठीक है ना। कास ए प्लस बी का फार्मूला होता है cos A cos B minus sine A sine B. तो यहाँ पे जो आपका है ना क्वेश्चन था cos fifteen degree sine fifteen degree sine seventy five cos seventy five, तो ये आपका कंप्लीट हो चुका। देखिए छोटे क्वेश्चन रहते हैं, आपको इत्मीनान से करना है, मतलब धैर्यतापूर्वक करना है। यदि थोड़ा सा संयम आप खोए तो डेफिनेट है कि आपका आंसर गलत हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन को करना है, यहाँ पर भी सेम क्वेश्चन है और आज मैं साइन का से संबंधित ही सारे क्वेश्चन को उठाकर लाया हूं। जितने भी मैंने पुराने वीडियो में मैंने x के मान फाइंड करने के लिए, m के मान फाइंड करने के लिए मैंने कराया था, और इस पे जितने भी साइन कास से संबंधित इस प्रश्नावली पे हैं उनको मैं करा रहा हूं। तो इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, फटाफट करिए, है ना, एक मिनट पे आपका हल हो जाना चाहिए। तो मान के चलते हैं, माना डेल इक्वल, डेल इक्वल मान के चलते हैं। डेल इक्वल कितना आपके पास सारणिक दे के रखा है, sine ten degree minus cos ten degree है, इसके बाद साइन एट्टी डिग्री है ना, इसके बाद कॉस एट्टी डिग्री है। क्लियर, ये मान दे के रखा है। आपको करना क्या है, इसका तिर्यक मल्टीप्लाई करना है। तो जब इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन टेन डिग्री आ जाएगा और एक कॉस एट्टी डिग्री आ जाएगा, ठीक है। फिर बीच में लगाते हैं माइनस, लेकिन इस माइनस के कारण हो जाएगा प्लस, तो हो जाएगा साइन एट्टी डिग्री और इसके बाद हो जाएगा कॉस टेन डिग्री। अब यहां पर sine A cos B plus cos A sine B, sine A cos B, देखिए इसको अरेंज यदि करना है तो ऐसा कर सकते हैं आप, sine ten degree cos eighty degree, यहां पर इसको इधर लिख दें, है ना, कॉस बी साइन ए हो जाएगा, कॉस टेन डिग्री और साइन एट्टी डिग्री डिग्री है ये। तो sine A cos B plus cos A sine B, ये फार्मूला होता है sine A minus sorry A plus B का। साइन ए प्लस बी मतलब साइन दस डिग्री प्लस अस्सी degree, sine A plus B का फार्मूला होता है। तो आपका ये फाइंड हो चुका है साइन नाइन्टी डिग्री और साइन नाइन्टी का मान होता है एक, तो आपका ये आंसर आ गया, आंसर आ गया कितना, एक आ गया। यहां पर अब एक फार्मूला लगा है, कौन सा, sine A cos B plus cos A sine B होता है साइन ए प्लस बी का। मैं फार्मूला क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि आपसे यदि ना बन रहा हो तो याद करते चलो। Sine A cos B, sine A cos B plus cos A sine B, ये होता है साइन ए प्लस बी का फार्मूला। फार्मूले पे ही जान होती है मैथ्स की, ध्यान रखिएगा। यदि फार्मूला आपसे नहीं बन रहा है तो मैथ्स आप कितना भी कर लो मुश्किल है यार, नहीं बन पाएगा। अब एक आपसे कहूं कि एक छोटा सा सारणिक दे के रखा है, इसका हल करो, ठीक है। आपके पास सारणिक है, डायरेक्ट हल ही कर रहा हूं क्वेश्चन का कि आपके पास एक सारणिक है, डायरेक्ट हल कर रहा हूं। ये आपके पास है कॉस एक्स और यहाँ पे साइन एक्स है, ठीक है, और यहाँ पे है साइन एक्स और यहाँ पे कॉस एक्स, इसका मान निकालना है। तो अब आप करेंगे क्या, आपको पता है कि इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे, इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे, तो करेंगे क्या, कॉस एक्स का मल्टीप्लाई कॉस एक्स से होगा, फिर बीच में माइनस करेंगे, साइन एक्स का मल्टीप्लाई किससे होगा, साइन एक्स से होगा। जब कॉस से कॉस होगा तो कॉस स्क्वायर एक्स आएगा, साइन का साइन से आएगा तो साइन स्क्वायर एक्स आएगा।
Cos square x minus sine square x का फार्मूला होता है कास टू एक्स। जी हाँ, यही आपका आंसर है। तो जितने भी साइन और कास से संबंधित इस चैप्टर, इस प्रश्नावली में जो क्वेश्चन थे, एक्सरसाइज में क्वेश्चन थे, मैंने सारे क्वेश्चन को उठा लिए हैं। एग्जाम्पल्स की बात की जाए या एक्सरसाइज की बात की जाए, जितने भी साइन और कास से संबंधित हैं मैंने सारे क्वेश्चन उठा लिए। तो आज के इस चार से पांच क्वेश्चन में आपको कुछ ना कुछ सीख तो मिला ही होगा। और जैसे एक आध क्वेश्चन पुराना रिवीजन यदि मैं करा दूं कि आपके पास एक क्वेश्चन है और बोला है एक्स का मान निकालना है, तो आपसे बन जाना चाहिए। चलिए क्वेश्चन दिखा देते हैं आपको। तो इस प्रकार का क्वेश्चन आ सकता है, जैसे पांच है माइनस एक है तीन और एन बराबर तेरह हो तो एन का मान निकालो। तो इस प्रकार से मैंने ढेर सारे क्वेश्चन कराए हैं। तो हल करते हैं। यहाँ पे पांच है माइनस एक है तीन है एन है, है ना, बराबर कितना है तेरह है। तो क्या करेंगे, इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे, मतलब पांच गुणे एन माइनस इसका मल्टीप्लाई इससे करेंगे तीन गुणे माइनस एक से बराबर तेरह हो जाएगा। तो पांच एन हो जाएगा और ऋण धन हो जाएगा तीन एक कम तीन बराबर हो जाएगा तेरह। तो पांच एन बराबर कितना हो जाएगा, तेरह माइनस तीन हो जाएगा, तेरह माइनस तीन बराबर दस। तो पांच एन बराबर आपका दस हो गया। तो एन बराबर कितना बता सकते हैं, दस बटे पांच मतलब दो, यही आपका आंसर आ गया। तो इस प्रकार के बहुत सारे क्वेश्चन मैंने कराए हैं। एक एक मिनट के क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन ऐसे पूछे जाएंगे या दो नंबर के। तो एक्सरसाइज जो आपका 4.1 है वो कंप्लीट हो चुका है। अगला जो एक्सरसाइज होगा सह खंडज से संबंधित होगा और 4 पॉइंट जो आपका 2 आएगा उससे सह खंडज निकालना सिखाएंगे। और जितने भी क्वेश्चन कराएंगे सारे के सारे महत्वपूर्ण कराते हैं और आप बेसिक से पढ़ते चलो। ये मत सोचो कि सर आप केवल पांच पांच नंबर क्वेश्चन कराइए, आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराइए। अभी आप बेसिक पढ़ाई करो। जब आप बेसिक करोगे ना, पूरा पढ़ते जाओगे ना, तो ऑटोमेटिक आपको समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन क्या चीज है और क्वेश्चन कैसे आएंगे और हम कैसे हल करेंगे। तो बेसिक करिए, ऑटोमेटिक आपके लॉन्ग क्वेश्चन बन जाएंगे। तो चलते हैं स्टूडेंट, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।